जलपरी की कहानी। एक गांव में एक किसान रहता था जो बहुत ही गरीब और वक्त का मारा था। वह प्रतिदिन पास के नदी में जाता था और अपनी जाल से मछलियों को फंसा कर लाता था। उन्हीं मछलियों को बेचकर अपने परिवार का पालन पोषण किया करता था। मछुआरा प्रतिदिन आता था और नदी से मछली निकालकर लेकर जाता था। धीरे धीरे मछलियां कम होने लगी और सभी मछलियां यह देखकर परेशान होने लगी थी। एक दिन की बात है, एक मछली इधर उधर ट्रायल नहीं थी कि उन्होंने एक जलपरी को देखा। जलपरी ने कहा, क्यों मछली तुम इधर उधर क्यों भटक रही हो, ज़्यादा परेशान लग रही हो आज। प्रभु मसीह ने कहा कि मैं परेशान क्यों ना रहूं, मेरे सभी परिवार वालों को धीरे धीरे इंसान निकाल कर लेकर जाता है। जलपरी ने कहा कि अच्छा ये बात है, आने दो आज मछुआरा को, मैं उससे बात करती हूँ। अगले दिन जब मछुआरा होली नदी में मछली निकालने के लिए आता है तो फौरन जलपरी बाहर आती है और कहती है कि तुम्हें क्या चीज़ की कमी है जो रोज जहां से मछली लेकर जाते हो। मछुआरा ने कहा कि मैं बहुत गरीब हूँ, इन्हीं मछलियों के कारण मेरे परिवार का पालन पोषण होता है, इसलिए मैं रोज यहाँ से मछली लेकर जाता हूँ और अपने परिवार को इससे पालन पोषण करता हूँ। जलपरी को मछुआरे की बात समझ आ गई। जलपरी को लगा कि मछुआरा अपने परिवार के कारण नदी से मछली लेकर जाता है। तभी जलपरी नीचे पानी में जाती है और अपने खजाना में से एक मोती निकाल कर लेकर आती है। जलपरी किसान को मोती पकड़ा कर कहती है कि यह लो मोती है, जाओ इसे बेचकर जमीन खरीद कर अपनी खेती बाड़ी शुरू करो और अपने परिवार का पालन पोषण किया करो। ऐसे देखकर मछुआरा बहुत खुश होता है और वह फिर दोबारा उस नदी पर कभी नहीं आता है। इससे नदी की सारी मछलियों की जान बच जाती है। सभी मछलियां मिलजुल कर रहने लगती है। साथ ही एक साथ सभी मछलियां उस जलपरी का धन्यवाद करती है।